हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम से लोनी है मुझे 6-7 यह से शूगर है मैं सिरफ इसलिए वीडियो बना रही हूं कि 5-6 यह से पहले शूगर में क्या खाते हैं क्या नहीं खाते मुझे इसके बारे में बिल्कुल भी नौलज लेंगी इसकी वज़ा से मैंने इतने शुरीद को क्या है मैं यही चाहते हूं कि जो चीज मैंने उस वक्त फेस की 5-6 यह पहले वो चीज आप फेस ना करें क्योंकि एक लेडी के लिए बच्चे भी छोटे हो और उपर से शूगर हो जाए इंसान तो वैसे टूड़ जाता है उसे समझ नहीं आती क्या करना है क्या नहीं करना वो अपना वही रूटीन मनाई रखता है वो अपने रूटीन को चेंज नहीं करता लेकिन इसकी वज़े से आपका शरीर धीरे-धीरे खराब हो जाता है सबसे इंपॉर्डन चीज हो आपके श्रीर की जो हड़िया है ना वो शुगर की वज़ा से अगर उसका लेवल ऊपर जा रहा है वो धीरे धीरे खुरनी शुड़ू हो जाती है आपको थकावर होती है आपको चलना अच्छा नहीं लगता पिर बच्चे आपको वास देते हैं ममा यह ममा वो आप दोड भाग के कोई आपको पता है अगर बच्चे स्कूल पढ़ रहे हैं बहुत दोड भाग है रोज उन्हें चाहिए उन्हें आप ही चाप्टर समझा रहे लेकिन यह कैसे हो पाएगा नहीं हो पाता है आप धीरे धीरे ऐसा टाइम आएगा को आप धीरे धीरे सारी चीजों को छोड़ना शूरू कर दोगे आप स्घोस्ति दीरे-दीरे सारे काम चोड़ दोगे, इसलिए मैं ये जाती हूँ कि जो चीज मैंने फेस किया है, वो चीज आपको फेस ना करनी पड़े, इसके लिए मुझे तो ये भी नहीं बता था कि हां भई मुझे अपने गाड़न में, मुझे बहुत शोंगा प्लांस का पर ये नहीं नहीं पता था कि मुझे अपने गढ़ में कौन से प्लांस लगाने हैं फिर जब मुझे मैंने कुछ सालों के बाद सोचा कि नहीं मुझे अपना ठीक करना है तो मैं गई पार्क बगारा मैं मुझे फ्रेंड्स मिले जिने भी शूगर थी हमने एक दूसरे के साथ बातचीत की स हमें पहचानना पड़ता है कि आज हमने गुड मार के दो पत्ते खाए हैं तो क्या हमें वह सूट की हैं आज हमने यह क्रेले खाए हैं क्या वह हमें सूट की हैं आज हमने कड़ी पत्ते के कुछ लीव्स प्रॉंठी में डाल कर यां यूंही खाए हैं क्या वह हमें सूट की इसके लावा जवैन है हमने जवैन के लिव्स खाए है यह जामुन का छोटा सा पोधा है अगर हमने उसके पत्ते खाए है हमें सूट किये हैं यह हमने देखना सूट किये क्या होता है यह होता है कि मेन शूगर वालों के लिए पेट का साफ होना बहुत ही ज़रूरी होता है अगर आपका पेट साफ नहीं होगा तो आप में अनर्जी लेवल बढ़ेगा नहीं कि शूगर की वज़ा से आपके अंदर सबसे पहले तो नीद और आलस आएगा और श्रीद में बटाएगी जिससे आपको चलना फिरना और कोई भी काम करना अच्छा नहीं लगेगा इसी लिए अगर आपको शूगर है आप सबसे पहले यह चार-पांच पॉधे अपने घर पे लगाईए जिनमें यह कुछ है कि मैंने वही पॉधे अपने घर पे लगाएं जो मुझे बेनेफिट्स देते हैं शूगर में और आज कुछ सालों के बाद मैंने अपनी लाइफ को चेंज किया है अब घर का पूरा काम मैं ही करती हूँ अपने बच्चों की स्टडी को देखना दोड़ भाग करना वो सब मैं ही देखती हूँ इसलिए सिरफ मेरा वीडियो बनाने क यही मोटीव है कि जिने शूगर है उन्हें रूना नहीं है खबराना नहीं है बस अपनी लाइफ को थोड़ा सा चेंज करना है और हां सबसे बड़ी बादना आप यह सोचते हो कि मुझे यह करेले सुबा ही खाना है मैंने यह देखो यह छोटे-छोटे करेले हैं सुबा अब यह दो बड़े करेले खाने बहुत मुश्किल है यह जाड़ करेला भी जहते हैं यह अपने आप यह उग जाते हैं खाली प्लॉट में और मैं इसे खाती हूं यह टेस्ट लैस है और बैने फिट बहुत ज़्यादा देते हैं और उसके बाद मैंने गुड़मार के दो पत यात जाटे क्योंने हैं यह दूसमें और उसके आपना पानी ज़ुझीस पिना में जाटे हैं और वाले अपना पानी पीना है तो शुगर तो गरम पानी ज़रूर पीना हरमील के बाद सुभा या अगर आपको चाय की लत्थ है आप चाय पी रहे हो तो अगर आप ओफिस में हो या आपकी शौप है तो जिससे आप चाय मंगवाते हो उससे एक गरम पानीगा गिलाज जरूर मंगवाना आपको बहुत बेनेफिट देगा मुझे सारा ग्यान नहीं है हम सब मिलकर आपस में ग्यान को बांटेंगे और इस छोटी सी यह जो प्रॉब्लम है न शूगर इसको दूर करेंगे थैंक यू एंड स्पोर्ट में